तो भाई बहुत सारे लोग जब YouTube पर आते हैं तो उनके दिमाग में कुछ डाउट्स होते हैं। पहला डाउट तो ये रहता है कि क्या यार YouTube को हम एज ए करियर ले सकते हैं, क्या YouTube पर हमारा स्कोप है? और तुरंत दूसरा डाउट ये रहता है कि यार हमें तो बहुत सारी चीजें करना आता है, तो क्या हम एक चैनल से शुरुआत करें या फिर हम तीन चार मल्टीपल चैनल बनाएं या फिर हम एक चैनल को चलने दें उसके बाद मल्टीपल चैनल बनाएं। सारे डाउट्स आज की इस वीडियो में मैं आपके क्लियर कर दूंगा। अगर आप YouTube पे सक्सेस होना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके YouTube करियर में बहुत ज्यादा काम आने वाला है। और यार ये जो चैनल है creator guide, ये मैंने इसीलिए बनाया है ताकि मैं YouTube क्रिएटर की कुछ हेल्प कर सकूं। तो फ्री में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको ऐसे कमाल कमाल वीडियो यहाँ पे मिलते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं creator guide. तो यहाँ पे यार सबसे पहले बात आती है YouTube पर स्कोप है या नहीं। तो यार YouTube पे बहुत ज्यादा स्कोप है, यहां से आप अनलिमिटेड मनी अर्न कर सकते हैं। और अगर आपको इसके आंकड़े चाहिए विद प्रूफ तो ये ऊपर आई बटन में जो मैंने वीडियो दिया है ये देख लेना, आपको काफी ज्यादा अच्छा लगेगा और आपको लगेगा हाँ यार YouTube पे सच में स्कोप है। यहाँ पे बात करते हैं कि यार आइडिया ज्यादा है तो हम कैसे काम करें। तो देखिए यहाँ पे पहली गलती जो लोग करते हैं वो ये करते हैं कि मान लीजिए कोई इंसान है, उसके पास दो तीन तरह के आइडियाज है, वो घूमता भी है, वो खाना भी अच्छा बनाता है, उसे गैजेट भी पसंद है। तो कई बार जब वो चैनल क्रिएट करता है तो सब कुछ एक ही चैनल में मिक्स कर देता है और ऐसे में उसके चैनल पे क्या होता है, कभी-कभी कोई-कोई वीडियो वायरल भी हो जाती है और वो उस चैनल पे कंटिन्यू काम करता रहता है। आगे जाके उस चैनल पर व्यूज आना बंद हो जाते हैं, एवरेज व्यूज उसे नहीं आते हैं। तो हमें ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। लेकिन अब इसका ये मतलब भी नहीं है कि भाई आप आए YouTube पे और एक साथ से तीन चैनल ओपन करें, एक कुकिंग का, एक भाई ट्रैवल का चैनल बना दिया, एक गैजेट रिव्यू का। नहीं, ऐसा भी नहीं करना है। आपको क्या करना है, मैं आपको बहुत काम की आज एक बात बता रहा हूं। अगर आपको लगता है कि यार आप तीन कैटेगरी में काम कर सकते हैं तो सबसे पहले उन तीनों कैटेगरी में एक सेलेक्ट कीजिए कि यार इस कैटेगरी में मैं ज्यादा कंफर्टेबल हूं, ये बहुत बढ़िया है, ये एक नंबर पर है और इस पर मैं बहुत सारा कंटेंट क्रिएट कर सकता हूं और लोगों की हेल्प कर सकता हूं। चाहे मैं उन्हें एंटरटेन करूं, चाहे मैं उन्हें एजुकेशन दूं, चाहे इंफॉर्मेशन दूं या कुछ भी, बस मैं लोगों के लिए ये कंटेंट काफी लंबे टाइम तक बहुत अच्छा बना सकता हूं। और चैनल ओपन करें और बस उस कंटेंट को बनाना स्टार्ट कर दें। अब यहां पे एक चीज, सब कुछ छोड़ के YouTube पे नहीं आए। ऐसा नहीं है कि YouTube पे स्कोप है तो हम जो भी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई छोड़ दे या कहीं जॉब कर रहे तो जॉब छोड़ के आ जाए YouTube पे। नहीं, आप करते रहे और आप YouTube पे स्टार्ट करें। जब आपको YouTube पे स्टार्ट करेंगे तो देखिए YouTube आसान भी नहीं है, मुश्किल भी है, इतना आसान नहीं है। ये कोई स्वीटी सुपारी नहीं है कि आप गए पान के खोखे पे एक रुपया दिया और स्वीटी सुपारी लेके आ गए। थोड़ा मुश्किल है, यहाँ पे टाइम लगता है, मेहनत लगती है और थोड़ा लक भी लगता है। लेकिन अगर आप एक काम करेंगे सही प्लानिंग के साथ, सही नियत के साथ, तो कुछ दिनों बाद आपका चैनल जो है ग्रो हो जाएगा और आपको पैसा आने लग जाएगा। और फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको एक स्टेबल इनकम आने लग जाएगी और आपको एक आइडिया लग जाएगा कि यार एवरेज इतनी इनकम मैं यूट्यूब से पर मंथ अर्न कर रहा हूं।
उस वक्त आप अपनी जॉब छोड़ सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। मैं फोर्स नहीं कर रहा, अगर आप चाहते हैं तो आप छोड़ सकते हैं और वो चैनल आपका अच्छा चल रहा है। अब आपके दो आइडिया और भी बचे हुए थे, तो वो दो आइडिया पे भी आपको अलग-अलग चैनल क्रिएट कर लेना चाहिए। यानी पहले एक और क्रिएट करना चाहिए, जब दो चैनल आपके अच्छे चल तीसरा भी क्रिएट करना चाहिए। अब मैं यहाँ पे एक से ज्यादा चैनल क्रिएट करने का क्यों बोल रहा हूं, उसका भी रीजन है, क्योंकि यूट्यूब पर जितना ज्यादा स्कोप है उतना ज्यादा रिस्क भी है। हो सकता है आपके चैनल पे कभी कोई प्रॉब्लम हो जाए, आपका चैनल डिलीट हो जाए, रिमूव हो जाए, चैनल डेड हो जाए, कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कई बार आदमी बीमार पड़ जाता है, दो तीन महीने तक बीमार हो गया, वीडियो नहीं डाली और चैनल पे बाद में व्यूज नहीं है, कुछ भी हो सकता है, सब कुछ अनसर्टन है। तो जब आपका चैनल जो मेन चैनल है वो अगर ऐसी कंडीशन में चला जाता है कि रिमूव हो जाए, डिलीट हो जाए, कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो आपके पास दूसरा चैनल भी है ऑलरेडी, वहां पर आपके पास ऑडियंस है, तो आपको क्या है ना एकदम से बहुत बड़ा झटका नहीं लगेगा, क्योंकि आपके पास एक और चैनल है और उसके बेस पे आप एक और भी चैनल क्रिएट कर पाएंगे, उसको ग्रो कर पाएंगे। कुल मिला के गाड़ी आपकी चलती रहेगी, बीच में बस थोड़ी रफ्तार धीमी हो सकती है, लेकिन गाड़ी आपकी रुकेगी नहीं। तो इस प्लानिंग से आपको काम करना चाहिए और यही एक बेस्ट प्लानिंग है यूट्यूब पे सक्सेसफुली हमेशा पैसे कमाने की। अगर आपको ये इंफॉर्मेशन मेरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब भी कर देना, बिल्कुल फ्री है और ऐसी नॉलेज आपको यहाँ पे हमेशा मिलती रहेगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।